लेकिन पेमेंट मैं आपको पहले कर देता हूँ। बेटे ने कहा ठीक है कि अगर आपको साइकिल चाहिए तो मैं आर्मी में जॉब करता हूँ और आर्मी से मेरे को परमिशन नहीं है कि मैं वहाँ तो मेरा बैंक अकाउंट से पैसा कट के आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। कि सर मैं आपको बार बार पेमेंट कर रहा हूँ पर पेमेंट फेल हो रही है, मैं एक काम करता हूँ। हाय फ्रेंड्स, आज सब कुछ कितना आसान हो गया ना, शॉपिंग करना, सामान बेचना। अगर आपको कोई चीज़ खरीदनी है ऑनलाइन सर्च करो, क्लिक करो, प्राइस देखो, क्लिक करो, प्रोडक्ट मंगाओ और पेमेंट कर दो, या एडवांस पेमेंट करोगे एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। आजकल बहुत सारे स्कैमर्स भी इस बात को जानते हैं कि लोग सावधानीपूर्वक काम नहीं करते हैं। तो आज हम बात करते हैं एक ऐसे scam के बारे में जिसमें आप सामान बेचने या खरीदने दोनों में से किसी भी तरह में फंस जाओ, आपको नुकसान हो सकता है। और ये scam क्या है इसको समझना बहुत ज़रूरी है। OLX and quikr पर बहुत सारे लोग अपना पुराना सामान बेचते हैं या पुराना सामान खरीदते हैं। ऐसे में कैसे उनके साथ scam हो जाता है, इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। यहाँ ना एक छोटी सी स्टोरी मैं आपको बताता हूँ। मेरे बेटे ने मुझसे कहा कि डैडी मुझे बर्थडे पर आईफोन 14 चाहिए। मैंने कहा ठीक है ले लियो। तो आई उसका बर्थडे आया, मैंने उसको आईफोन 14 गिफ्ट कर दिया। बेटे ने कहा कि डैडी मेरे पास फ़ोन XR है, अब मैं इस XR phone का क्या करूं? मैंने कहा पड़ा रहने दे। तो उसके दिमाग में आया क्यों ना चलो मैं इसको ऑनलाइन बेच देता हूँ। ऑनलाइन बेचने के लिए उसने quikr और OLX दोनों पर लिस्ट कर दिया। जब दोनों पर लिस्ट किया तो उसने प्राइस डाला कि भाई मैं सेकेंड हैंड फ़ोन दूंगा आठ हज़ार रुपये का। तो बहुत सारे लोगों ने कॉन्टैक्ट किया। एक व्यक्ति का कॉन्टैक्ट आया कि भाई ये फ़ोन मुझे पसंद है और मैं फ़ोन लेने के लिए तैयार हूँ, आठ हज़ार रुपये की भी कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं आठ हज़ार रुपये आपको दे दूंगा। तो मैं फ़ोन कहाँ से ले सकता हूँ? तो उसने अपना एड्रेस एंड लोकेशन बताया कि यहाँ से आप मुझे फ़ोन ले सकते हैं। तो उस व्यक्ति ने एक रिक्वेस्ट किया कि सर मैं बहुत दूर रहता हूँ और मैं ये फ़ोन लेने आ नहीं सकता, आप ये फ़ोन ना मुझे कोरियर कर देना, लेकिन पेमेंट मैं आपको पहले कर देता हूँ। बेटे ने कहा ठीक है, इसमें क्या प्रॉब्लम है, बंदा पेमेंट पहले कर रहा है। अब जब पेमेंट पहले कर रहा है तो किसी तरह का वेरिफिकेशन की क्या ज़रूरत है। उस व्यक्ति ने कहा कि सर मैंने आपको आठ हज़ार की पेमेंट किया, आपको एक मैसेज आया होगा, चेक कर लीजिए। तो बेटे ने चेक किया, नहीं, your payment is not succeed, आपको पेमेंट नहीं पहुंची है। उस व्यक्ति ने कहा मैं दोबारा कर देता हूँ। दो बार, तीन बार, चार बार मैसेज आया कि पेमेंट सक्सीड नहीं हो रही है। तो उस पर्सन ने मेरे बेटे से कहा कि सर मैं आपको बार बार पेमेंट कर रहा हूँ पर पेमेंट फेल हो रही है। मैं एक काम करता हूँ, मैं आपको एक अपना ऑनलाइन पेमेंट के लिए क्यूआर कोड भेज देता हूँ। जैसे आप उस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे ना तो मेरा बैंक अकाउंट से पैसा कट के आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। बेटे को उसने स्क्रीनशॉट भेजा क्यूआर कोड का। जैसे उसने क्यूआर कोड देखा तो उसमें लिखा होता ट्रांजैक्शन डेबिट। मेरा बेटा थोड़ा सा ध्यान से चीज़ों को सुनता है और समझता है और देखता है, तो उसने तुरंत ऑब्जर्व किया कि अगर मैंने इस क्यूआर कोड को स्कैन किया तो आठ हज़ार रुपये मेरे अकाउंट से क्रेडिट की बजाय डेबिट हो जाएंगे, मतलब आने की जगह चले जाएंगे। और तुरंत जब उसने उस व्यक्ति से कहा कि भाई साहब आप ये क्या कर रहे हैं, आपने मुझे डेबिट का वो भेजा है, कह रहे सर वो बाय मिस्टेक आ गया होगा, मैं आपको दोबारा भेज रहा हूँ। दोबारा दिया, उसने एडिट करके वहाँ से डेबिट हटा दिया। जैसे ही मेरे बेटे ने स्कैन करने के से पहले उसको स्टडी किया तो वो समझ गया ये सेम पर्सन ने मुझे दोबारा भेजा है और ये मेरे साथ एक फ्रॉड करना चाह रहा है।
उसने मुझे कॉल करके बताया, डैडी ऐसे ऐसे एक व्यक्ति का मुझे कॉल आया है और उसने मुझे पेमेंट करने के लिए ना, पेमेंट देने के लिए क्यूआर कोड भेजा है। तो मैंने कहा बेटा ये फ्रॉड होते हैं, इनके चक्करों में मत पड़ना। चलिए, मेरा बेटा तो समझदार था, उसने मुझसे कंसल्ट कर लिया, बात कर ली और ये बात अवॉइड हो गई। लेकिन बहुत सारे लोग एक मिस्टेक कर देते हैं, वो इस तरह के स्कैम में फंस जाते हैं। और फ्रेंड्स, ये स्कैम सामान को बेचने पर नहीं, खरीदने पर भी हो जाता है। एक बार मेरा बेटा मुझसे बोला कि डैडी मुझे ना एक साइकिल चाहिए और वो भी फैट टायर बाइक वाली, और वो भी इलेक्ट्रिक साइकिल चाहिए ताकि उसमें बैटरी ऑपरेटेड हो। और मैंने कहा चल ठीक है, दिलवा दूंगा तेरे बर्थडे पर। उसने कहा डैडी बर्थडे तो अभी अभी तो बर्थडे पर आपने मोबाइल दिया और बर्थडे में तो अभी एक साल है, पर मुझे साइकिल अभी चाहिए। मैंने कहा ठीक है चल देखते हैं, किसी दिन ऑफ डे होगा उस दिन घूमने चलेंगे और देख के आएंगे साइकिल। तो बेटे ने quikr पर, OLX पर सब जगह सर्च किया। उसने मुझे तुरंत कॉल किया कि डैडी जो फैट टायर वाली बाइक है बैटरी ऑपरेटेड, जिसमें ऑटो सेवन गियर्स भी लगे हुए हैं, ये वाली बाइक ना जो फिफ्टी थाउजेंड की नहीं है, किसी के पास केवल फाइव डेज़ की यूज़ की हुई है और वो उसको टेन थाउजेंड में दे रहा है। मैंने कहा बेटा ऐसे कैसे हो सकता है कि पचास हज़ार की बाइक वो आ, साइकिल केवल पाँच दस दिन पुरानी कोई आपको दस हज़ार में दे देगा। उसने मुझे फ़ोटो शेयर किया, मैं समझ गया ये स्कैम है। उस व्यक्ति ने कहा कि सर आपको अगर ये साइकिल चाहिए ना, मेरे बेटे ने मुझे पूरी स्टोरी बताई कि अगर आपको साइकिल चाहिए तो मैं आर्मी में जॉब करता हूँ और आर्मी से मेरे को परमिशन नहीं है कि मैं वहाँ से निकल सकूँ। आप एक काम कीजिए, मुझे वन थाउजेंड रुपये Paytm कर दीजिए और Paytm जो होगा वो कुरियर चार्ज होगा, मैं बाइक आपके पास भेज दूंगा, वो साइकिल आपके पास भेज दूंगा, जब आपके पास आ जाए तब उस बंदे को पेमेंट कर देना। तो मेरे बेटे ने कहा डैडी मुझे एक हज़ार Paytm करना है। मैंने कहा नहीं, ये भी एक फ्रॉड है। तो फ्रेंड्स, लोग अलग अलग तरीके से फ्रॉड कर रहे हैं। आपके साथ OLX, quikr या कहीं भी किसी सोशल मीडिया साइट पर फ्रॉड ना हो, उससे बचना बहुत ज़रूरी है और कुछ सावधानियां आपको बरतनी है। आइए समझते हैं इसके बारे में ये कैसे होता है। आपने जैसे ही कोई प्रोडक्ट बेचने के लिए किसी भी सोशल मीडिया साइट पर डाला तो स्कैमर्स इंतजार कर रहे होते हैं कि कौन सा बायर है, कौन सा पर्सन है जो अपने प्रोडक्ट को सेल कर रहा है, तुरंत उसको कॉन्टैक्ट करते हैं। और या अगर वो आप कोई चीज़ खरीदने जा रहे हैं, एज अ बायर कोई चीज़ खरीदने जा रहे हैं, तो वो आपको अट्रैक्ट करने के लिए उसके ओरिजिनल प्राइस से बहुत कम प्राइस आपको दिखाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि मेरे बेटे को पचास हज़ार रुपये की जो साइकिल मिलती है वो दस हज़ार रुपये की ऑफर मिल रही थी, उसको लगा मुझे ले लेनी चाहिए, है ना। तो वो क्या करते हैं, अपनी एक्सपेंसिव चीज़ को सेल करने के लिए आपको लेस प्राइस वहाँ शो करते हैं। जैसे आप लेस प्राइस देखते हैं तो आप अट्रैक्ट हो जाते हैं, ये चीज़ तो सस्ते में मिल रही है, हो सकता है बंदा किसी मजबूरी में बेच रहा हो। एक व्यक्ति ने तो कहा कि मैं इंडिया छोड़ के जा रहा हूँ तो मेरी साइकिल पीछे मैं क्या करूँगा, यूजलेस रहेगी, इसीलिए बेच रहा हूँ, है ना। और ask for some advance money, वो लोग क्या करते हैं, आपसे एडवांस मनी मांगते हैं कि भाई ठीक है दस हज़ार की साइकिल है, आप एक काम करो बुक कर लो, मुझे आ, कोई भी टोकन अमाउंट दे दो, दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, ताकि वो वो मैं किसी और को ना बेचूँ। या अगर आप इस झांसे में नहीं आते कि ठीक है मैं एडवांस पेमेंट नहीं दूंगा, मैं तो प्रोडक्ट देख के ही पैसे दूंगा, तो वो क्या करते हैं कि ठीक है एक काम करता हूँ, मैं वो पैसा आपको वो जो साइकिल है या जो प्रोडक्ट है वो आपको भेज देता हूँ, आपको शिपिंग कर देता हूँ, आप मुझे एक हज़ार रुपये शिपिंग चार्जेस दे दीजिए।
जो कोरियर से चार्ज लगना है, ट्रांसपोर्टेशन का चार्ज लगना है, वही मुझे दे दीजिए। जब मेरी साइकिल वहाँ पर आ जाएगी, प्रोडक्ट आपके पास आ जाएगा, तब आप उसको देख कर चेक कर कर तब मेरे को पेमेंट कीजिएगा। तो लोग कई बार इस झांसे में आए हैं। या वो क्या करते हैं कि आपका ऑर्डर बुक करते हैं, प्रोडक्ट दिखाते हैं कुछ, और उससे रिलेटेड, उससे मिलती जुलती कोई भी फेक आइटम जो ओरिजिनल प्रोडक्ट से मिलती जुलती है वो आपको भेज देते हैं। ये तो पार्ट ऑफ शॉपिंग ही है, पर ये ये भी एक तरह का इलीगल काम है। यहाँ पर आपको दिखाया कुछ और भेज दिया कुछ और, आपको दिखाया कोई एक फैंसी ड्रेस, एक्सपेंसिव ड्रेस, और भेज दिया उसका कॉपी। आप देखो शूज़ में, टी शर्ट्स में और बहुत सारे ब्रांड्स में इस तरह की डुप्लीकेसी हो रही है। ब्रांड का प्रोडक्ट आप देखने जाते हैं वो बहुत एक्सपेंसिव है और उसी की डुप्लीकेट कॉपी आपको दे दी जाती है। उसके अलावा कई बार वो क्या करते हैं, पेमेंट लेने के लिए या देने के लिए भी क्यूआर कोड भेज देते हैं। सपोज आपको किसी को पेमेंट देनी है, है ना, आपको किसी को पेमेंट देनी है तो आप क्यूआर कोड ले सकते हैं और उसको पेमेंट कर सकते हैं। पर कई बार आपको पेमेंट लेनी है और वो व्यक्ति आपको क्यूआर कोड भेज रहा है, तो ऐसे में अगर आप क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे तो वो अमाउंट आपके बैंक अकाउंट से आने की बजाय डिडक्ट हो जाएगा। इसीलिए इस तरह के स्कैम्स को समझना बहुत ज़रूरी है। कई बार ऐसे झांसों में ना हो जहां पर आपको प्रोडक्ट सस्ता मिल रहा है, ना किसी को एडवांस मनी दो, ना शिपिंग के नाम पर कुछ दो। कोई भी चीज़ खरीदनी बेचनी है ना, तो जो सर्टिफाइड वेबसाइट्स हैं उन्हीं के माध्यम से चीज़ों को खरीदें। जैसे अमेज़न है, फ्लिपकार्ट है, इस तरह की जो सर्टिफाइड एक ऑथेंटिक वेबसाइट्स हैं उनके ज़रिए खरीदें। ये बहुत ध्यान रखने वाली बात है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो स्कैमर्स होते हैं ना, कई बार आपको बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से एक पूरे स्टोरी टेलिंग के माध्यम से आपको कैप्चर करते हैं। क्या कि भाई आपने कोई प्रोडक्ट डाला कि भाई क्या ये अभी भी अवेलेबल है, आपने कहा हाँ अवेलेबल है, उन्होंने आपसे चैट करना शुरू कर दिया, आपने कहा कितने का, आपने जो भी अमाउंट बोला एक एक्स अमाउंट आपने बोल दिया, वो कह रहे हैं ठीक है I am ready to buy, मैं एयरफोर्स में हूँ और ट्रेनिंग के लिए आया हुआ हूँ और ये प्रोडक्ट मुझे अपने फ्रेंड को देना है या किसी रिलेटिव को देना है। और उसके बाद आपको कहते हैं कि ठीक है मैं आपको फंड ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, आप मुझे प्रोडक्ट भेज दीजिए। अब प्रोडक्ट भेजने के फंड ट्रांसफ़र के नाम पर वो आपको क्यूआर कोड भेज देते हैं या लिंक भेज देते हैं कि आप इस लिंक पर क्लिक करो तो आपको पेमेंट मिल जाएगी। लेकिन कई बार वो आपके पूरे के पूरे बैंक अकाउंट को ही खाली कर देते हैं। इसीलिए फ्रेंड्स, इस तरह के स्कैम से बचने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको सही तरीके से डिजिटल प्लेटफॉर्म को समझना है, मनी ट्रांजैक्शन को समझना है, डिजिटल ट्रांजैक्शन को समझना है, पेमेंट लेने और देने के सिस्टम को समझना है। लालच में आके कोई चीज़ को खरीदने के लिए तैयार नहीं होना। फाइन, इसका तरीका क्या है, इसका सॉल्यूशन क्या है? Number one, always verify number. आप जिस मोबाइल नंबर से आप बात कर रहे हैं, जिस पर्सन से बात कर रहे हैं, ज़्यादातर जो ऑथेंटिक कंपनी है ना, वहाँ पर लैंडलाइन नंबर दिया होता है या टोल फ्री नंबर दिया होता है। आप टोल फ्री नंबर को वेरीफाई करें कि ये उसी कंपनी का है या नहीं। फाइन। इसके अलावा don't send advance money, advance money किसी को ना दें। प्रोडक्ट बुकिंग के नाम पर ही ना जो स्कैमर्स होते हैं वो छोटा सा अमाउंट एज ए एडवांस ले लेते हैं।
और उनको पता होता है कि एक सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये के लिए कोई कहीं कंप्लेंट करने जाने वाला नहीं है, और ये स्कैमर्स हज़ारों लाखों लोगों के साथ इस तरह का छोटा छोटा स्कैम कर देते हैं। फाइन। उसके अलावा चेक प्रोडक्ट फर्स्ट। अगर आप कोई प्रोडक्ट खरीद रहे हैं तो सबसे पहले प्रोडक्ट को चेक करो। अगर आप प्रोडक्ट से सेटिस्फाई हैं तभी वो खरीदें, या कोशिश करें कि जिस व्यक्ति से आप कोई चीज़ खरीद रहे हैं उससे फिजिकली आप मिलें, उससे मीटिंग करें, उसका प्रोडक्ट देखें, वेरीफाई करें। आपको लगता है कि वो प्रोडक्ट है, उसका बिल भी है। आजकल बहुत सारे लोग चोरी का सामान भी फिजिकली बेच रहे होते हैं और अगर कहीं भी वो ट्रेस हो जाता है मोबाइल तो आप बहुत बड़ी समस्या में फंस सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कहते हैं ना, ऑनलाइन से जितनी अधिक सुविधा है उतना अधिक रिस्क भी है। ज़रूरत है तो सही अवेयरनेस की, और यदि आप अवेयर हैं तो कोई भी आपके साथ फ्रॉड नहीं कर सकता। ज़रूरत है अपने आप को हमेशा अपडेट रखने की। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, और आप लोग इतना प्यार दे रहे हैं उसके लिए हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।